हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों स्वागत है sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों rajasthan vanrakshak vanpal भर्ती परीक्षा को लेकर आप लोगों के काफ़ी सारे डाउट्स अभी भी हैं, जैसे कि सर क्या इस बार interview होगा या नहीं होगा, एग्जाम का प्रोसेस क्या है सर, भर्ती को लेकर एक नई सूचना क्या है, उन सभी के बारे में हम लोग आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो बिल्कुल लास्ट तक वीडियो को देखना दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, ठीक है। आपके सभी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे इस वीडियो में, ठीक है। और ये जो डाउट्स हैं ये आपके द्वारा ही पूछे गए हैं, तो मैंने सोचा कि एक वीडियो में आपके सभी के साथ डिस्कस कर दूं, ठीक है, क्योंकि पर्सनली आंसर देने से अच्छा है कि वीडियो में बता दें ताकि सभी लोगों को उसके बारे में पता लगे। चलिए दोस्तों वन बाय वन हम लोग डिस्कस करेंगे। तो क्या interview होगा या नहीं होगा, exam process क्या है, कितने क्वेश्चन आएंगे, फिजिकल कैसा होगा, फिजिकल कितना करना होगा, सब कुछ अपने इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहली बात, अब जरा ध्यान से समझना बिल्कुल बारीकी से, क्या इस बार interview होगा या नहीं होगा। दोस्तों जो विज्ञप्ति जारी हुई है, जो नई विज्ञप्ति जारी हुई थी अब की बार, उसके अंदर interview का कोई डिस्कशन नहीं किया गया। उसके अंदर नहीं कहा गया कि interview होगा, interview का यस या नो कोई भी ऑप्शन नहीं था, ठीक है। तो अपने मान सकते हैं कि interview नहीं होने के चांसेस निन्यानवे पॉइंट निन्यानवे प्रतिशत हैं, यानी कि ninety nine point ninety nine percent क्या है चांसेस कि आपका interview नहीं होगा। दूसरी बात दोस्तों, interview जो था वो पिछली बार वनपाल में था। किस में था दोस्तों? वनपाल में था। तो अगर यदि अब की बार भी होता है तो वन रक्षक में नहीं, वनपाल में interview होगा, ठीक है दोस्तों। देखो पहली बात तो कि विज्ञप्ति में इसके बारे में कुछ बताया नहीं गया, तो इसका मतलब interview नहीं होगा। पर मान लो बाई चांस बोर्ड कहता है चेंज करेंगे कि interview हम लोग लेंगे, तो वनपाल का लिया जाएगा दोस्तों, वन रक्षक का नहीं, ठीक है। क्योंकि वनपाल जो है थोड़ी सी ऑफिशियल लेवल की जॉब है, ऑफिशियल है और ऑफिसर लेवल की जॉब है, तो उसमें interview होना जायज़ बनता है साक्षात्कार के बेस पे। और वनरक्षक जो है एक गार्ड की जॉब है, इसलिए इसमें हो सकता है कि interview आपका ले भी सकते हैं और नहीं भी ले सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो डाउट क्लियर होगा, interview नहीं है अब तक की अपडेट के हिसाब से, ठीक है। आगे आगे होगा तो किस में होगा? वनपाल में होगा दोस्तों, ठीक है, वनपाल में होगा। interview में कोई घबराना नहीं है दोस्तों, बिल्कुल बेसिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपसे। पहले आपका इंट्रोडक्शन होगा, उसके बाद में आपसे थोड़े बहुत नॉर्मल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पंद्रह से बीस मिनट आपका interview चलता है बस, ठीक है। तो पहला डाउट तो आपका ये क्लियर होगा। <clears throat> दूसरा डाउट है दोस्तों, क्या फिजिकल के नंबर है या नहीं है।
इससे पहले दोस्तों अगर आपको नहीं पता फिजिकल कैसा होगा तो इसी चैनल के ऊपर एक वीडियो है, वो आप जाके देख लो, ठीक है। फिजिकल से रिलेटेड है कि फिजिकल कैसा होगा वनरक्षक वनपाल का। अगर आपको वीडियो नहीं मिलती है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाके देख लो। दो प्लेलिस्ट है rajasthan vanrakshak vanpal मैथ की, उसमें तो आपको मैथ की वीडियो मिलेगी, लेकिन rajasthan forest guard exam 2020 की जो वीडियो है उसके अंदर आपको टोटल वीडियो मिल जाएगी, उसके अंदर आप जाके देखो फिजिकल कैसा है, ठीक है ना। जैसा कि मैंने बताया था कि चार किलोमीटर की रनिंग है, चौदह किलोमीटर इस तरह से, ठीक है, पच्चीस किलोमीटर की रनिंग है चार घंटे में पुरुषों के लिए है, ठीक है। सोलह किलोमीटर की रनिंग मतलब है वॉकिंग, यानी कि आपको सिर्फ चलना है। काफ़ी सारे लोगों को डाउट्स थे कि भागना है, नहीं चलना है। पच्चीस किलोमीटर चार घंटे में मेल के लिए रनिंग है, सोलह किलोमीटर चार घंटे में फीमेल के लिए रनिंग है। तो ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है। और भी मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं कि महिलाओं से गोला फेंकवाया जाएगा, पुरुषों से क्रिकेट बॉल फेंकवाई जाएगी, तो आप लोग उसके ऊपर भी थोड़ा सा ध्यान देना, ठीक है। और interview के लिए और फिजिकल के लिए बेसिक बेसिक टिप्स क्या है वो भी मैंने उस वीडियो में बताए हुए हैं। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों, ठीक है। अगर आपको नहीं पता तो उस वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके उस वीडियो को डायरेक्टली देख सकते हो, ठीक है ना। अब आपको हो सकता है ढूंढने से ना मिले वीडियो। अब बात करते हैं हम टॉपिक की कि क्या फिजिकल के नंबर हैं या नहीं है। दोस्तों जैसा कि अब तक का नोटिस जारी हुआ है, इसके अंदर फिजिकल के नंबर नहीं है आपके। ये जो फिजिकल है ये सिर्फ आपका क्यूएन है। क्यूएन का मतलब क्या है दोस्तों, क्वालिफाइंग नेचर है, इसको आपको सिर्फ क्वालिफाई करना है। जो आपका जो फिजिकल है ना दोस्तों वो आपका क्या है, क्वालिफाइंग नेचर है, ठीक है। इसको आपको ओनली एंड ओनली क्वालिफाई यानी कि आपको सिर्फ पास पास करना है, ठीक है। इसके अंदर कोई आपको नंबर नहीं दिए जाएंगे, कोई ग्रेड नहीं दी जाएगी। हाँ, बेसिक ग्रेड जो है क्वालिफाइंग नेचर की वो आपको फॉलो करनी है, ठीक है। इसके अलावा इसके कोई भी ऐसा नहीं है कि नंबर होंगे। पिछली बार क्या था कि बीस नंबर फिजिकल के थे और दस नंबर interview के थे, तो टोटल तीस नंबर तो यहाँ से बने थे, ठीक है ना। लेकिन इस बार देखो interview भी नहीं है और फिजिकल के नंबर भी नहीं जुड़ रहे हैं, ठीक है। तो इस वजह से क्या है कि जो एग्जाम है ना उसके अंदर क्वेश्चन की संख्या बढ़ा दी गई है। पिछली बार I think पचास क्वेश्चन थे और अब की बार सौ से ज़्यादा क्वेश्चन भी हो सकते हैं, ठीक है। वो हम आगे डिस्कस करेंगे वन बाय वन। तो अभी तक की जो दोस्तों अपडेट है उसके अंदर क्या है कि फिजिकल के जो नंबर हैं वो नहीं है, ठीक है। <coughs> सॉरी, आपको सिर्फ क्या करना है, आपको उसको क्वालिफाई करना है, ठीक है ना। जब आप उसको क्वालिफाई करोगे तब आपको आ, मतलब कि आगे प्रोसेस के लिए बुलाया जाता है। इतनी बात समझ में आई। अगला क्वेश्चन है कुल प्रश्न और कुल अंक कितने हैं, एग्जाम का प्रोसेस क्या होगा। देखो एग्जाम का प्रोसेस क्या है, ठीक है। अब हाँ, एक और इंपॉर्टेंट अपडेट बता दूं दोस्तों, काफ़ी सारे लोगों के डाउट्स थे। एग्जाम जो है वो दोनों भाषाओं में आएगा, ठीक है ना, दोनों भाषाओं में आएगा, यानी कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में आएगा। देखो क्या है रूल, मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखना। पहले क्या हुआ था, ये जो भर्ती थी ना ये ली थी वन विभाग ने। पहले जो भर्ती कराई थी ना, जो इससे पिछली भर्ती थी वो थी वन विभाग के द्वारा, ठीक है ना। उस और वन विभाग का पेपर सिर्फ एक ही माध्यम में आता है, जो होता था हिंदी, जो होता था दोस्तों हिंदी।
अब की बार जो भर्ती है वो करा रहा है R S M S S B, यानी कि राजस्थान संयुक्त कर्मचारी चयन बोर्ड, ठीक है। अब इसके जितने भी पेपर्स होते हैं, जितने भी एग्जाम आप देख लो R S M S S B के दोनों लैंग्वेज में होते हैं, यानी कि हिंदी और अंग्रेजी। तो इसलिए अंग्रेजी मीडियम वालों को भी फ़ायदा है, इंग्लिश मीडियम वाले भी इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है ना। इसलिए मतलब भर दिया होगा काफ़ी सारे लोगों ने, अब तो क्या भर सकते हो, अब तो डेट ही चली गई है, लेकिन भर दिया होगा, है ना, इंग्लिश मीडियम वालों ने, क्योंकि मैंने डेट जाने से पहले ही, डेट बाउंस होने से पहले ही मैंने आपको बता दिया था कि कौन कौन इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। तो इसका इस तरह से पेपर होता है, इस तरफ हिंदी में टाइप हुआ आएगा और इस तरफ इंग्लिश में टाइप हुआ आएगा, ठीक है। जिसको जो सूटेबल लगता है उस, यानी फॉर्म में जो आपने मीडियम भर रखा है उसी के क्वेश्चन को अटैम्प्ट करना है। इंग्लिश वाले इन क्वेश्चन को अटैम्प्ट करेंगे, हिंदी वाले इन क्वेश्चन को अटैम्प्ट करेंगे। हाँ, कई लोगों को डाउट से सर क्वेश्चन अलग अलग होते हैं, नहीं नहीं, क्वेश्चन सेम ही होते हैं। मान लो यहाँ पे लिख दिया ना कि राम एक अच्छा लड़का है, तो इधर ट्रांसफर होगा Ram is a good boy, ठीक है, इधर ट्रांसफर होगा Ram is a good boy. मतलब हिंदी और इंग्लिश में कोई फर्क नहीं रहता, सेम होता है, लेकिन वो बस इंग्लिश मीडियम में होता है पेपर और ये हिंदी मीडियम होता है, इतना डिफरेंस है। तो दोस्तों पेपर जो है वो ऑफलाइन होगा, जितने भी एग्जाम इसके ऑफलाइन हुए हैं, पेपर ऑफलाइन होगा, दोनों भाषाओं में होगा, इतनी बात क्लियर हुई आपकी, ठीक है। उसके बाद exam process की अगर हम बात करें तो कुल प्रश्न दोस्तों अब तक की जो अपडेट है वो कुल प्रश्न आपके 100 से 120 हो सकते हैं, ठीक है ना। 120 मैंने क्यों कहा है, क्योंकि अब की बार क्या है, interview वगैरह के नंबर नहीं जुड़ रहे हैं, ठीक है, तो हो सकता है क्वेश्चन आपके बढ़ा दिए जाएं, ठीक है ना। तो वरना आप ये मान के चल सकते हो 100 क्वेश्चन तो है ही है, 100 क्वेश्चन तो है ही है, ठीक है ना, 100 क्वेश्चन। और अंक हो सकता है बोर्ड दो क्वेश्चन, दो अंक प्रति अंक क्वेश्चन डिसाइड करे या फिर एक क्वेश्चन के एक अंक डिसाइड करे, ठीक है ना। यानी कि आप ये मान सकते हो अगर 100 नंबर का पेपर है तो हो सकता है कि 100 नंबर का ही हो, या फिर हो सकता है कि 2 नंबर का एक क्वेश्चन कर दे तो 200 नंबर का हो सकता है, ठीक है दोस्तों। अब देखो <clears throat> उसके बाद हम लोग बात करते हैं कुल प्रश्न और कुल अंक आपको जल्दी ही अगर ऑफिशियल syllabus आता है तो उसके अंदर भी आपको पता लग जाएगा, लेकिन आप बेसिकली ये मान के चल सकते हो 100 से ज़्यादा क्वेश्चन हो सकते हैं या 100 हो सकते हैं, ठीक है। और अंक जो है वो 100 से 200 के बीच हो सकते हैं। ये मैंने आपको एक आइडिया दे दिया है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद हम लोग बात करें नेगेटिव मार्किंग की। दोस्तों मैंने इस पर पहले ही वीडियो बना रखी है, अब मैं आपको फिर बता देता हूँ कि नेगेटिव मार्किंग जो है वो इस बार है कितनी है, वन बाई फोर है। ये छोटे लेवल का एग्जाम है इसलिए इसकी वन बाई फोर है, जो बड़े लेवल के एग्जाम होते हैं उसकी होती है वन बाई थ्री, ठीक है दोस्तों। वन बाई फोर का मतलब क्या है कि अगर ये आपका एक क्वेश्चन एक नंबर का है तो जीरो पॉइंट दो पाँच आपकी कट जाएंगे अगर आपका क्वेश्चन गलत होता है तो, ठीक है। यानी कि वन बाई फोर का मतलब होता है one into one by four, ठीक है, यानी एक बटा चार, यानी कि जीरो पॉइंट दो पाँच अंक जो है आपके कट जाएंगे, ठीक है। इस बार जो है नेगेटिव मार्किंग है। इस बार नेगेटिव मार्किंग क्यों है, क्योंकि पहले वन विभाग ने कराई थी भर्ती, उस समय नहीं थी नेगेटिव मार्किंग।
इस बार जो है वो R S M S S B करा रहे हैं और R S M S S B में दो तरह की नेगेटिव मार्किंग होती है, एक होती है वन बाई थ्री और एक होती है one by four. One by three होती है बड़े एग्जाम्स के लिए, वन बाई फोर होती है छोटे एग्जाम्स के लिए। तो ये जो है एक छोटा एग्जाम है, इसलिए इसकी जो मार्किंग है वन बाई फोर नेगेटिव की जाएगी, ठीक है। तो बिल्कुल अभी तक जितनी अपडेट है उसके हिसाब से सौ प्रतिशत आपकी नेगेटिव मार्किंग है। इसके अंदर बाद में कोई सुधार होता है तो वो आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा वीडियो के माध्यम से, ठीक है दोस्तों। तो अब आपको कोई डाउट नहीं रहा होगा। जिसको बुक्स वगैरह का नहीं पता है वो भी वीडियो को देख लेना, ठीक है ना। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा कि बेस्ट बुक्स पढ़ने के लिए वीडियो कौन सी है, ठीक है। इसके अलावा फिजिकल की तैयारी कैसे करें, फिजिकल कैसा होगा, ठीक है, उन सब की वीडियो के लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप डिस्क्रिप्शन भी चेक कर लेना। इसके अलावा बेटर प्रिपरेशन के लिए व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक नीचे दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में। कॉन्टैक्ट करना चाहते हो, क्वेरी है आपकी कोई, तो कॉन्टैक्ट भी आप कर सकते हो, हेल्पलाइन नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। इसके अलावा दोस्तों चैनल की प्लेलिस्ट देखते रहिए, ठीक है, और बढ़िया प्रिपरेशन के लिए हमारे चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि डेली डेली आपके लिए वीडियोस आती हैं, फेथफुल वीडियोस। तो ठीक है दोस्तों, कैसे लगी वीडियो, वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो सभी लोगों तक, सभी लोगों को पता लगा दो कि ये ये इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं, ठीक है, सभी लोग इसको जान पाएँ। कर भला तो हो भला, दूसरों का भला करना सीखो दोस्तों। तो कैसी लगी वीडियो को कमेंट जरूर करना प्यारा सा, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।